आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Consider the circuits given below. A. In which circuit are the lamps dimmest? B. In which circuit or circuits are the lamps of equal brightness to the lamps in circuit 1? Okay, circuit 1 is given here. Okay, which circuit gives out the maximum light? So friends, first you have to solve the part A, then B, then C. Okay, so A part की बात कर लेते हैं। A part में क्या बोला है? In which circuit are the lamps dimmest? ठीक है, तो किस पे ज्यादा डिम रहेगा, मतलब किस पे कम ये ब्राइट रहेगा, ब्राइट ही नहीं रहेगा बोलो, डिम रहेगा बोलो। ठीक है, तो किस पे कम ब्राइट रहेगा फ्रेंड्स? जिस पे वोल्टेज इसको कम मिलेगा, क्योंकि रेजिस्टेंस इसका चेंज होने वाला है नहीं बल्ब का। ठीक है, अब वोल्टेज सप्लाई जो रहेगा वो भी तीनों में कॉमन ले रहे हैं हम। ठीक है, तीनों पे डेल we या फिर वी वोल्टेज हम सप्लाई ले रहे हैं, ऐसा एज्यूम कर लेते हैं, क्योंकि क्वेश्चन में कुछ खास मेंशन नहीं है। तो फ्रेंड्स अगर वोल्टेज सप्लाई सेम ले लिए और रेजिस्टेंस को अगर देखें तो इसमें रेजिस्टेंस मतलब बल्ब का कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस होगा, इसमें लगे है पैरेलल में, इसमें लगे है सीरीज में। तो सीरीज में और पैरेलल में अगर बात करें तो पैरेलल में क्या है, दोनों बल्ब के बोथ साइड में अगर मतलब बल्ब के अक्रॉस अगर पोटेंशियल डिफरेंस देखे तो क्या रहता है, कॉमन रहता है। ठीक है, और इक्वल कितना रहता है, जो वोल्टेज सोर्स का है उसके इक्वल रहता है। मतलब इसमें बल्ब के अक्रॉस अगर वोल्टेज पोटेंशियल डिफरेंस देखो तो वो डेल we रहेगा दोनों में। ठीक है, तो पोटेंशियल ज्यादा हो गया, क्यों? क्योंकि इसका कम होगा ना, इसका जो अगर दोनों बल्ब के अक्रॉस देखूं तो डेल we रहेगा, और एक एक बल्ब के अक्रॉस देखूं तो क्या हो जाएगा, और डेल we one और डेल we to, जो कि डेल we का मतलब डेल we को टू पार्ट में यहाँ पर डिवाइड करना पड़ेगा। ठीक है, यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, डेल we by x, और यहाँ पर one minus del V by x भी लिख सकते हैं। ठीक है, सो फ्रेंड्स इस तरीके से हम क्या देख रहे हैं कि ये डेल we और डेल we का मान लीजिए यहाँ पर एक्स पार्ट है। ठीक है, तो यहाँ क्या लिख सकते हैं, डेल we minus x लिख सकते हैं इजीली फॉर्म में अगर लिखना चाहे तो। ठीक, तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं, पोटेंशियल डिफरेंस जो है कम हो जा रहा है एक लाइट के लिए। अब पोटेंशियल डिफरेंस इक्वल्स टू क्या होता है, V equals to I R होता है। ठीक है, पोटेंशियल डिफरेंस की वैल्यू कम करूंगा और रेजिस्टेंस रखूंगा मैं सेम, तो करंट मेरा कम हो जाएगा, और करंट कम होने से फ्रेंड्स लाइट जो है वो डीम हो जाएगी। ठीक है, कैसे, इसका वैल्यू यहाँ पर चलिए लिख देते हैं अभी जो जो फिनोमेना हमने यूज किया है। Potential difference of bulbs connected in series is less than 1 and 2, hence V equals to I R, जहाँ V क्या पोटेंशियल डिफरेंस है, I क्या है करंट है, और R क्या है रेजिस्टर है। तो रेजिस्टेंस जो रहेगा बल्ब का वो तो कांस्टेंट हो गया। ठीक है, अब बात कर ले कांस्टेंट की, तो यहाँ पर हम क्या लगा सकते हैं, प्रोपोर्शनल का साइन लगा सकते हैं और कांस्टेंट चीजों को हटा सकते हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स यहाँ वोल्टेज जो है वो लो रहेगा, वोल्टेज लो रहने से क्या होगा, करंट लो मिलेगा, और करंट लो रहने से क्या होगा, डीमेस्ट रहेगा। डीमेस्ट कौन सा circuit है, सेकेंड circuit. ठीक है, potential difference of bulb in second, ये सेकंड यहाँ पर शो कर देते हैं कौन सा सेकंड circuit ले रहे हैं। ठीक है, अब बी ऑप्शन में चलते बी में क्या लिखा है? In which circuit or circuits are the lamps of equal brightness to the lamps in circuit one. तो circuit वन का लैम्प देखे, इसमें लाइट कितना देगा वो डिपेंड करेगा कि वोल्टेज कितना है, या फिर ये इस हिसाब से बोल सकते हैं पोटेंशियल डिफरेंस है, डेल भी कितना है, ठीक है, वोल्टेज ही बोलते हैं इसको। तो इस पे वोल्टेज क्या रहेगा? कॉमन रहेगा, ठीक है, और इस पे भी वोल्टेज क्या रहेगा? कॉमन रहेगा। क्यों? क्योंकि ये है पैरेलल अरेंजमेंट और पैरेलल में वोल्टेज जो रहता है वो कॉमन रहता है, ठीक है। लेकिन सीरीज में क्या होगा? डिवाइड हो जाएगा टू पार्ट्स में, क्योंकि टू बल्ब सीरीज में लगे हैं। ओके फ्रेंड्स, तो इस हिसाब से कौन सा circuit है जिसपे वोल्टेज जो है वो इक्वल है, उसी पे क्या रहेगा? ब्राइटनेस इक्वल रहेगा, ठीक है, वोल्टेज इक्वल पे। So equal brightness equals to equal voltage लिख लेते हैं यहाँ पर। सेकंड केस मतलब बी वाला केस है, इसके लिए हम क्या लिख लेते हैं यहाँ पर? कंडीशन। अब यहाँ पर इक्वल वोल्टेज से क्या यहाँ पर हम लोग का मीनिंग है फ्रेंड्स? इक्वल वोल्टेज से मतलब हम लोग का ये है कि जो एक बल्ब है equal voltage across each bulb, okay, so equal voltage जो है वो इस बल्ब के लिए भी होना चाहिए, इस बल्ब के लिए भी होना चाहिए, ये नहीं कि दोनों बल्ब का मिला के वोल्टेज। वैसे दोनों बल्ब का मिलाए चाहे ना मिलाए वोल्टेज तो उतना ही रहेगा, ठीक है, क्योंकि एड नहीं होगा, एड सीरीज में होता है, ठीक है, इसीलिए सीरीज में ही क्या हो रहा है, सब्सट्रैक्ट भी हो रहा है, ठीक। और ये कॉन्सेप्ट कहाँ से आया कि equal brightness equals to equal voltage, क्योंकि सारी चीजें सेम है, रेजिस्टेंस सेम है, पोटेंशियल डिफरेंस सेम है, तो फ्रेंड्स करंट अगर सेम होगा तो दोनों क्या रहेंगे, दोनों समान, मतलब एकदम सेम ब्राइटनेस से जलेंगे। अब करंट सेम रखने के लिए हमको वोल्टेज सेम रखना चाहिए। अब वोल्टेज जो है circuit वन का, उसका डेल भी वोल्टेज है और उतना ही वोल्टेज किसने circuit थ्री का भी है, ठीक है। सो आंसर क्या हो जाएगा, lamps of equal brightness equals to वो हो जाएगा circuit थ्री, ठीक है। चलिए लिख लेते हैं यहाँ पर circuit थ्री। अब बात करते हैं हम ये सी वाले की, ठीक है। तो सी क्वेश्चन में क्या गिवन है, which circuit gives the gives out the maximum light, मतलब मैक्सिमम लाइट किसमें मिलेगा हम लोग को ये पूछा है। तो मैक्सिमम लाइट के लिए हम क्या देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर डेल वी वोल्टेज तो है लेकिन बल्ब क्या है, वन है, नंबर ऑफ बल्ब्स वन, ठीक है। यहाँ पर वोल्टेज डेल वी है और डेल वी पे ही वोल्टेज पे रन कर रहा है क्योंकि पैरेलल पे है, और नंबर ऑफ बल्ब्स कितने हैं, टू है, मतलब डबल हो जाएगा ब्राइटनेस, ठीक। यहाँ की बात करें नंबर ऑफ बल्ब्स तो टू है लेकिन वोल्टेज जो है वो डेल वी है और डेल वी जो है वो दोनों के अक्रॉस है, मतलब दोनों में क्या है, प्रॉपर हाफ हाफ डिवाइड होंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर बल्ब का रेजिस्टेंस जो है वो ऐड हो जा रहा है, ठीक है, और इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस क्या होगा, दोनों का एडिशन हो जाएगा, इस तरीके से इससे भी कम यहाँ पर मिलेगा, ठीक। और अगर बात कर ले इन दो लाइट्स की, तो ये दो लाइट लगे हैं फ्रेंड्स पैरेलल पे, अब पैरेलल पे पोटेंशियल डिफरेंस सेम और नंबर ऑफ बल्ब्स क्या है, टू है, इसीलिए हमारे थर्ड ऑप्शन मतलब थर्ड जो क्वेश्चन गिवन है, क्वेश्चन का थर्ड पार्ट, उसके लिए आंसर क्या हो जाएगा, circuit थ्री, ठीक है, जो मैक्सिमम ब्राइटनेस देगा हमको। ओके, सो यही हमारा आंसर है गिवन क्वेश्चन के लिए। Okay friends, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।